विलेज टडीज का चाप्टर से मैं आपको एक छोटा सा एक टॉपिक बता रहा हूँ कि जब इंडियन विलेज टडीज होनी शुरू हुई और उसके बाद इंडियन विलेजिस के बारे में बहुत सारे इंडियन लिखते हैं आके या पर इंडियन पॉइंट और व्यू से मे एक कीवर्ड के साथ जो की पेपर में री प्रड्यूस करनी काफी असान है सुदीर याद अखनाप सुदीर इस दा कीवर्ड फॉर फॉर फीचर्स ऑफ इंडियन विलेजिस पहला है सेल्फ सफिशेंसी बस्टेड कोलोनियल जितने भी हमारे पास यहां मास्चर्ज आये सब आपस में लोग आपस में लड़ रहे हैं भिड रहे हैं जगड रहे हूँ हू नहीं हू कास्ट के नाम पर बएज़ रैं तूँ त beetle अरती काम लिएजमानी प्रेजिस्टेम की बारी है है की जजमानी lafini को बांत है स्टाइग सेट की सेटी हैं दूबार हम देखेंगे हम ध becomes diversity वो कहते हैं कि diversity present है पहले वाले बोलते हैं कि diversity नहीं है कि हमारे villages में बहुत ही वो ऐसे जितमें colonial masters थे वो कहते हैं कि ये बहुत ही fossilized हैं कि बस जैसे बने शुरू हुए थे वैसे ही रह गए कोई diverse idea नहीं आए कुछ नहीं हुआ हमारे villages are very archaic तो वो कहते हैं कि हमारे जो Indian village study जब हुई वो कहते हैं diversity present है both within the village and outside the village ऐसी दूबे ने इस पर बहुत काम किया and then identity, I is for identity villages, identity की तरहां यूज़ होते हैं जिसे पंजाब में particularly आप देखो तो system आया था महलवारी system महलवारी system का मतलब क्या था कि एक गाओं का कोई head निकुत कर दिया जाएगा और वो सब लोगों से पैसे बगारा जो भी rent ticket करके अंग्रेजी हुकूमत को पहुंचाएगा ठीक है ठी? तो उसके बाद जैसे आपने नाम सुना अगर पंजाब के चीफ पनिश्व से बादल तो बादल is the name of a village तो village से लोग identity derive करते हैं जैसे आपने नाम सुना खन्ना खन्ना is the name of a village तो village से लोग identity derive करते हैं और इसलिए MNS ने बोला, श्री निवास ने कि जो villages सिरफ as such exist नहीं करते villages से लोग identity भी derive करते हैं जो की एक अलग से एक break था colonial history से जो colonial वास्टर समय जिससा समझते थे and then R is for reciprocity कि villages में सिरफ और सिरफ जो आपको exploitation नहीं चल रहा, reciprocal relationship भी है जैसे जजमानी system William Weiser ने इस पर बहुत काम किया and वो बोलते हैं कि system is very reciprocal in nature and it is not that exploitative as has been told by a lot of colonial masters तो self-sufficiency burst करी हमने कि नहीं self-sufficient नहीं है interact करते हैं यहां वहां से unity present है then diversity present है within and outside डूबे का नाम लेक्के आपकी code कर सकते हो identity का source बनता है पंजाब का महलवारी code कर सकते हो MNS का idea code कर सकते हो reciprocity है यह William Wiser का तो यह Indian villages जो Indian village studies हुई है उसमें से कुछ characteristics निकल कराते हैं जो आपको मैंने बताए and एक और अपना next video करेंगे जिसमें हम आपको बताऊंगा कि various village studies में क्या-क्या perspective आते हैं यह broad हमारे पास art perspective ही है उसकी बात करेंगे हैं ठीक है दोस्तों मिलते हैं जल्दी थैंक्यू